किसान सब्मान निधी पाने वाले किसानों को अब खाता आधारित विभस्ते की बजाए अधार आधारित एकेवाइसी करानी होगी ऐसा नहीं किया तो किसान सब्मान निधी नहीं मिल पाएगी उपकरशी निदेशक हीरासिन जीना ने बताया कि प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना के तहत जनपद में लाप प्राप्त कर रहे है किसान भारत सरकार के किरिशी एवंकरशक कल्यान मंत्राले द्वारा अप्रेल 2022 से जुलाई 2022 के उप्त योजना अंतरगत लाप के अंतरण है तू बैंक खाता अधारित व्यवस्ता के इस्थान पर अधार अधारित व्यवस्ता लागू कर दी गई है किसान प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना की बैक साइट pmkisand.gov.in पर उपलब लिंक ekyc के मार्दियम से ततकाल अपनी ekyc कराएं बैंक में पहुचकर अपनी किसी भी एक बचत खाते में अधार सेडिंग मैपिंग एवं npci अकाउंट डेफॉल्ट एवं uid enable for dbt यह तीनों कारे अनिरूप से करा लें जिससे पाद्र लभार्तियों को समय से योजना का लाप प्रणमंतरी किसान सम्मानिदी युजना के अंतर अब जो है सरकार में अपरेल 2022 से जुलाई 2024 के अंतर गई जिन किसानों को लाप लेना है उनकी किस्त का अंतरण अब जो हैं एककाउट इंक एकाउंट आधारित द्यस्ता के बजाए अधार। आधार द्योस्ता लागू कर दिये हैं। वह प्रधान बंतरी किसान संबान सब्हां निदी का जो लाव लेना चाते हैं। उसके लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मानी दियोजना की वेफसाइट पीमकिसान.gov.in पर एक लिंक उपलब्द EKYC के है जिसके मात्यम से तत्काल अपनी EKYC किसान करा सकते हैं और बैंक में जाकर अपने किसी भी एक बचत खाते में वहां पर अधार सीड़िट मैपिन NPCI एकाउंट डिफार्ट और UIDI Enable for DBT ये आएगा उस पर तीनों कारे अनुवारी रूप से पौंड करा लें जिससे हमारे किसान भाईयों को इस योजना का लाव मिलने में कोई कट आपनों धन्यवार